हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और आज के दिन जो चुनाव परिणाम आया है उस पर मैं यही कहूंगा कि आपने मेरी संविधान की क्लास को बहुत अच्छे से समझा है। मैं चुनाव के लगभग 25 दिन पहले से चैनल पर आना बंद कर दिया था, क्योंकि अगर मैं रोज आता तो लगता कि मैं रोज वही बातें कर रहा हूं। जो एक ड्राइव देनी थी समाज को, जो संदेश देना था, सूचना देनी थी, संविधान के बारे में जो बात बतानी थी, वो आप सबने महसूस की। खासकर उत्तर प्रदेश के लोगों ने, बिहार के लोगों ने, राजस्थान के लोगों ने बहुत शिद्दत से इस पर ध्यान दिया, पंजाब के लोगों ने। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज की वीडियो मैं इस पर बनाने आ रहा हूं कि कौन होगा अगला प्रधानमंत्री। दोस्तों, आप ध्यान दीजिएगा कि इस समय जो समीकरण बन रहे हैं उसमें नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू, ये दो नेता ऐसे हैं कि इनकी बड़ी निर्णायक भूमिका होने वाली है। इस समय एनडीए की 288 सीटें चल रही हैं, यानी महज 16 सीट आगे हैं बहुमत से। अगर 7-8 सीटें कम हो जाती हैं तो अकेले नीतीश कुमार ही चाबी के हकदार हो जाएंगे। ये जिधर जाएंगे उधर सरकार बनेगी। अब जरा नीतीश कुमार के बारे में जान लीजिए। नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के संस्थापक हैं, जन्मदाता हैं। फिर ये क्यों बाहर निकल गए थे? इसलिए निकल गए थे कि ये चाहते थे कि इनको ही PM पद का उम्मीदवार घोषित किया जाए या इनके लिए प्रधानमंत्री पद को बचा कर रखा जाए। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जैसे ही एक दिन बात चली थी कि खड़गे जी को प्रधानमंत्री बनाया जाएगा या ममता बनर्जी बन सकती हैं या अगर मायावती जी आती हैं तो वो बन सकती हैं, उसी समय पर ये नाराज हुए थे और इन्होंने पाला बदल लिया था। यानी ये बात कहीं भी नहीं छुपी हुई है कि नीतीश कुमार की अगर एकमात्र कोई महत्वाकांक्षा है, कोई इच्छा है जिसके लिए ये कुछ भी करने को तैयार हैं, तो वह है इनका प्रधानमंत्री बनना। और इस समय वर्तमान में राजनीति ने ऐसी करवट ली है कि इनके प्रधानमंत्री बनने के चांसेज बहुत बढ़ गए हैं, अवसर बहुत बढ़ गया है। एक तो इंडिया गठबंधन को ओबीसी समाज का बहुत बड़ा वोट मिला है, जो कभी बीजेपी के साथ था वो निकलकर अखिलेश यादव के साथ आ गया, यानी कि वो इंडिया गठबंधन में आया है बहुत बड़ी संख्या में। ऐसे में नरेंद्र मोदी को काटने के लिए एक ओबीसी मुख्यमंत्री जो बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री रहे हैं, इनको इंडिया गठबंधन अपनी ओर से प्रधानमंत्री पद का दावेदार घोषित करके तीन लाभ हासिल करेगा। तीन लाभ। पहले, पहला लाभ क्या होगा? पहला लाभ होगा कि नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने से, सरकार में आने से रोका जाएगा।
दूसरा लाभ कि बिहार की सरकार जो इस समय एनडीए की चल रही है, वहां तेजस्वी यादव बन जाएंगे सीएम और वो सरकार हो जाएगी इंडिया गठबंधन की। और तीसरी बात होगी कि तब चंद्रबाबू नायडू भी एनडीए की बजाय इंडिया गठबंधन की तरफ आने की सोचेंगे और इस तरह से आंध्र प्रदेश की सरकार भी इंडिया गठबंधन की सरकार हो जाएगी। ऐसे में मेरा अपना मूल्यांकन यह है कि आने वाले समय में दो एक दिन के भीतर भारत की राजनीति में बिहार बहुत बड़ी भूमिका अदा करने जा रहा है। वहां से बहुत बड़ा उलटफेर होगा और ये उलटफेर नीतीश कुमार जी के द्वारा किया जाएगा। कांग्रेस इनको प्रधानमंत्री पद का दावेदार घोषित करेगी और से सारे दल स्वीकार करेंगे। सारे दल में इनका विरोध कौन कर सकता है? जब कांग्रेस खुद सौ के आसपास की सीटें होकर के नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री पद के लिए दावेदार बना देगी, तो फिर सीटों की संख्या के आधार पर चाहे डीएमके हो, अखिलेश यादव जी हों या ममता बनर्जी जी हों, इन तीनों में से कोई विरोध नहीं करेगा और इनको विरोध करना भी नहीं है, क्योंकि ये तीनों ही जान रहे हैं कि ये लोग प्रधानमंत्री नहीं बन सकते इस समय। अखिलेश यादव की उम्र के आधार पर भी उनके पास बहुत अवसर है और वो राजनीति को आगे बढ़ाने की सोचेंगे। वो सोचेंगे कि केंद्र में अच्छा मंत्रालय लेकर देश को अपनी सेवा दी जाए। अखिलेश यादव जी में एक बात देखने को मिलती है कि वो टेक्निकल तरीके से देश में अपने ज्ञान का लाभ देना चाहते हैं। मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने दिया भी है। तो ऐसे में उनको काफी अच्छा मंत्रालय मिल सकता है जिसके जरिए वो अपने टेक्निकल नॉलेज की सेवाएं देश को दे सकते हैं और अपना एक राजनीतिक कैरियर दूसरी तरफ और आगे बढ़ा सकते हैं। जहां तक आरजेडी की बात है, वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो कोई विरोध करे, और वो विरोध क्यों करेगी जब उसको वहां का मुख्यमंत्री पद मिल जाएगा बिहार का। जहां तक ममता बनर्जी जी का सवाल है, उन्हें बंगाल में सुरक्षित जगह चाहिए। वैसे भी देश के स्तर पर उनकी स्वीकार्यता नहीं हो सकती प्रधानमंत्री के रूप में, और यही बात डीएमके के साथ भी लागू होती है। तो ऐसे में कांग्रेस मोदी जी को रोकने के लिए नीतीश कुमार जी को प्रधानमंत्री के लिए आगे ले आएगी, ये सबसे ज्यादा संभावित विकल्प दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि भविष्य कैसा होता है। मेरा अपना जो अनुमान है मैंने आपके सामने रखा। एक बात याद रखिए दोस्तों, मैं इस चैनल पर चिल्ला चिल्ला कर ये बोलता था कि सारे लोग अगर एकजुट हो जाएंगे तो संविधान को न मानने वाली ताकतें कमजोर पड़ जाएंगी। मैंने ये भी कहा था कि अगर सारे नेता संविधान हाथ में लेकर सड़कों पर उतर जाएंगे तो जनता साथ चल लेगी। बाद में मैंने ये कहना शुरू किया जब जयंत चौधरी अलग हो गए, संजय निषाद साथ नहीं आए, राजभर अलग हो गए, नीतीश कुमार जी अलग हो गए, चिराग पासवान अलग हो गए, तब मैंने ये कहना शुरू किया था कि जनता को संविधान के साथ खड़ा होना होगा। खासकर मायावती जी साथ में नहीं आई, तो जनता ने संविधान के लिए एक दूसरे से हाथ मिलाया और तब यह परिणाम आज आपके सामने है। आप सोचिए कि जहां एक तरफ अपराजेय होने का एक गुब्बारा खड़ा कर दिया गया था, हर तरफ से माहौल बना दिया गया था, कोई नहीं जान सकता था कि कभी बीजेपी हारेगी भी। जनता ने इस तरह की लामबंदी की कि आज संविधान एकदम सुरक्षित दिखाई दे रहा है। लोग हमसे पूछ सकते हैं कि बीजेपी के रहते आपको संविधान असुरक्षित क्यों दिख रहा था, कैसे दिख रहा था? मैं संविधान का विद्यार्थी, संविधान का शिक्षक होने के नाते, अधिवक्ता होने के नाते कम से कम पांच ऐसे बड़े कारण बता सकता हूं जिससे स्पष्ट हो जाएगा कि संविधान खतरे में था। और इस नाते ये जो चुनाव परिणाम आया है, इससे हमारा लोकतंत्र मजबूत हुआ है, हमारा संविधान सुरक्षित हुआ है। आगे अगर इस तरह की सरकार बनती है तो उसमें अस्थिरता का खतरा तो रहेगा, लेकिन लोकतांत्रिक मूल्य मजबूत जरूर होंगे, ये ध्यान दीजिएगा। स्थिर किंतु तानाशाही सरकार की तुलना में कम स्थिर लेकिन थोड़ा उदार विचार की सरकार होना देश के लिए लाभप्रद होती है, ये साबित हो चुका है। तो मैंने जो मुझे अनुमान लग रहा है आपको ये बताया, आगे देखते हैं भविष्य में मेरे अनुमान पर आप चर्चा करिएगा। आज के लिए इतना ही। कल यानी 5 जून से मैं रात 9 बजे संविधान की लाइव क्लास पढ़ाऊंगा और अब नियमित वीडियोज बनेंगी। आपने बहुत प्रतीक्षा कर ली। जय संविधान।